Good evening friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मैंने विंटर प्लांट जरेनियम की मैंने कुछ कटिंग लगाई थी और वो बहुत अच्छे से ग्रो भी हुई है। और दो प्लांट मैंने अभी कुछ दिन पहले रिपोर्टिंग भी किया था, आप लोग से शेयर किया था। ये जो सामने में रखे हैं प्लांट रानी कलर के, तो मेरे पास रानी कलर के हैं, लाइट पिंक कलर के हैं और वाइट और पिंक का शेड है और रेड कलर है। इस तरह से चार कलर हैं और इन चारों की मैंने छोटी छोटी कटिंग लेकर मैं लगाई थी और बहुत अच्छे से ग्रो भी हो गई है। तो उसी को आज मैं रिपोर्ट करूँगी। तो आप लोग से यही शेयर करना है कि जरेनियम की कटिंग आप लगा सकते हैं। हालांकि फ्रेंड्स, उसमें अभी फ्लावरिंग होगी कि नहीं होगी ये मैं नहीं कह सकती, लेकिन अभी आप अगर लगाते हैं तो नेक्स्ट ईयर के लिए आपके पास ये प्लांट सेव हो जाएगा। तो देखिए, इनकी रूट्स तो आपको दिख रही होंगी, इसमें अच्छी रूटिंग हुई है और बहुत अच्छे से दिख भी रहे हैं। तो ये चार प्लांट मेरे ग्रो हुए हैं और एक में तो फ्लावरिंग भी हो गई थी और इसमें भी देखिए रूट्स अच्छी से दिख रही है। नीचे तक तो रूट नहीं आई हैं, लेकिन ऊपर में रूट दिख रही हैं और इनकी पत्तियां न्यू आ रही है, इससे भी पता चलता है। और इसमें देखिए फ्लावरिंग भी हुई थी और मेरे पास गमले नहीं थे, इस वजह से मैं इनको रिपोर्ट नहीं कर पाई थी। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इनके नीचे तक के पूरे रूट्स आ गए हैं। और जरेनियम के प्लांट को मैंने भी फर्स्ट टाइम कटिंग से लगाया है और मैंने इस साल छः प्लांट तैयार किए हैं। तो इसको भी आप घर पर आसानी से तैयार कर सकते हैं और यह प्लांट काफ़ी महंगे भी मिलते हैं नर्सरी में। तो मैंने मिट्टी जो पहले मैं जो तैयार करके रखी थी उसी मिट्टी में मैं लगा रही हूँ और इस बार मैंने बहुत सारे मिट्टी तैयार करके बोरी में भर के रख लिए हैं। तो देखिए, ये टेन टेन रुपीज़ में पहले मिलते थे, लेकिन ये फिफ्टीन रुपीज़ का मिला है, फाइव रुपीज़ बढ़ गया है। तो गमले मुझे थोड़े महंगे भी लगे, लेकिन मैंने दो तीन जगह पता किया उसके बाद ही ख़रीदा है, फिर भी मुझे फिफ्टीन रुपीज़ में ही मिले हैं। और देखिए इस तरह से इनकी रूटिंग कितनी अच्छी हुई है। तो मैं इसकी मिट्टी बिल्कुल भी नहीं निकालूंगी, जैसा मेरा प्लांट है वैसे ही मैं लगा दूंगी इनको। और कितने अच्छे से लग रहे हैं। और अगर इनमें फ्लावरिंग होती है तो भी ठीक है, अगर नहीं होती है फ्रेंड्स नेक्स्ट ईयर के लिए मेरे पास सेव भी हो जाएंगे। और ये बीज से भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाते हैं। इनके बीज भी मैंने कलेक्ट किए हैं, उसको मैं किसी किसी और दिन आप लोग से वीडियो शेयर करूंगी। तो देखिए इस तरह से इसकी रूटिंग हुई है। तो बस गमले में आपको ठीकरी रख लेनी है और मिट्टी डाल देनी है। तो देखिए कितनी अच्छी भुरभुरी मिट्टी तैयार हुई है मेरी। तो आप एक भाग राइस हस्क ले लीजिए, एक भाग सेंड, एक भाग वर्मी कंपोस्ट और नीम खली, एप्सम सॉल्ट। और अब यदि आप चाहते हैं तो आप डीएपी भी मिला सकते हैं, लेकिन मैंने डीएपी नहीं मिलाया है। और इसमें एक चम्मच फंगिसाइड मिला दीजिए और एक चम्मच एप्सम सॉल्ट। इस तरह से मिट्टी तैयार कीजिए। और एक बार आप ज़्यादा मिट्टी तैयार करके रख लीजिए, क्योंकि अचानक हमको प्लांट जब रिपोर्ट करने पड़ते हैं तो मिट्टी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि कचरा भी बहुत हो जाता है, बार बार टेरिस साफ़ करने पड़ते हैं। तो इस वजह से एक बार आप मिट्टी अच्छे से तैयार कर लीजिए और बोरी में भर कर रख लीजिए।
तो एक हाथ से मैं वीडियो बना रही हूँ फ्रेंड्स, इस वजह से इनकी पत्तियों में भी इस तरह से देखिए मिट्टी लग जा रही है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं वाटरिंग करूँगी तो पत्तियों से मिट्टी हट जाएँगे। और एक विशेष बात का आपको ध्यान देना है, जब भी अभी रिपोर्टिंग करें किसी भी प्लांट को आप लगाते हैं तो चूँकि समर सीजन आ रहे हैं तो गमले में कम से कम डेढ़ इंच की जगह छोड़ दीजिए वाटरिंग करने के लिए, ताकि जब भी हम पानी डालें तो प्लांट को पूरे चारों तरफ इनकी रूट्स को बहुत अच्छे से पानी मिले। क्योंकि फ्रेंड्स जगह खाली रहने से जब भी हम वाटरिंग करेंगे, पानी डालेंगे गमले में, तो पूरे पौधे को कुछ देर तक बहुत अच्छे से पानी मिलेगा, उसके बाद जड़ को छूते हुए पानी बाहर निकल जाएगा। और समर सीजन आ रहे हैं तो हमारे प्लांट बहुत जल्दी गमले की मिट्टी सूख जाती है, इस वजह से थोड़ा सा जगह छोड़ना ज़रूरी है ताकि हमारे जो गमले की मिट्टी हो बहुत अच्छे से गीली हो जाए। उसके बाद भले ही पानी गमले से बाहर निकल जाए, जिससे कि मिट्टी थोड़ा दो चार दिन तक, दो चार दिन तो नहीं, लेकिन कम से कम एक दो दिन तक इनकी मिट्टी गीली रहेगी। तो इस तरह से आप ऊपर का थोड़ा सा जगह छोड़ दीजिएगा गमले में और रिपोर्टिंग कीजिएगा। तो कोई भी प्लांट फ्रेंड्स जब हम कटिंग से ग्रो करते हैं और आसानी से कटिंग से तैयार हो जाते हैं, उनकी खुशी का तो ठिकाना ही नहीं रहता। तो देखिए इस तरह से मैंने चार प्लांट रिपोर्ट किए हैं और बिल्कुल छोटे-छोटे गमले में ही मैंने लगाया है। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर आप लोग को अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अभी फरवरी का मंथ है फ्रेंड्स, अभी भी आप कटिंग लगा सकते हैं और आने वाले साल के लिए आप प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो देखिए जरेनियम के कितने खूबसूरत चार प्लांट मैंने तैयार किए हैं और जब इनमें यदि फ्लावरिंग होती है, वैसे तो होंगी ही फ्लावरिंग, उसका वीडियो भी मैं आप लोग से शेयर करूंगी। और देखिए इस तरह से मेरे जरेनियम के प्लांट है और इन्हीं की कटिंग लेकर मैंने ये चार प्लांट और तैयार किए हैं। तो देखते हैं जब फ्लावरिंग होगी तो किस तरह के फ्लावर्स आते हैं और इनको मैं अब ग्रीन नेट के नीचे रखूँगी तो ज़रूर फ्लावरिंग होगी। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।